Fatty liver की दो किस्में, एक है अल्कोहलिक fatty liver और non alcoholic fatty liver. इसमें जो non alcoholic fatty liver है ये बीमारी ज़्यादा कॉमन है और ज़्यादा लोग इसका शिकार हैं। Alcohol सिर्फ एक वजह है fatty liver की, लेकिन जब हम न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी को देखते हैं तो तकरीबन हर केस में एक सेम एलिमेंट मिसिंग मिलता है। Fatty liver के शिकार हर बंदे में एक चीज़ की कमी होती है। इनफैक्ट अगर ये विटामिन खाने में मौजूद ना हो या इसे बॉडी की ज़रूरत के मुताबिक ना खाया जाए तो किसी को भी fatty liver हो सकता है। ये है Choline. Choline टेक्निकली एक विटामिन नहीं है, ये एक एसेंशियल न्यूट्रिएंट है, मतलब इसे खुराक से लेना पड़ता है, बॉडी इसे खुद नहीं बना सकती, बहुत कम मिकदार में बनता है और ये ग्रुप में रहता है बी विटामिन्स के, इनके साथ मिल के काम करता है, जैसे कि बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड। इनका मेन काम होता है फैट्स और प्रोटीन्स का मेटाबॉलिज्म, मतलब इन्हें बॉडी के इस्तेमाल के काबिल बनाना, जिसमें ग्रोथ, रिपेयर और मेंटेनेंस आ जाती है, brain development, liver function, muscle movement, nerve function, जिसमें से Choline का मेन काम होता है liver से फैट को हटाना, और अगर बॉडी में ज़रूरत के मुताबिक Choline मौजूद ना हो तो liver पे फैट जमने लगता। Choline की कमी बहुत कॉमन है, इसकी वजह एक जेनेटिक डिफेक्ट है, एक जीनियाती बीमारी है जो बहुत कॉमन है, बहुत से लोग इसका शिकार हैं, इसे पॉलीमॉर्फिज्म कहते हैं। इस बीमारी में बॉडी में Choline की कमी हो जाती है क्योंकि इसमें जो एंजाइम्स Choline मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व होते हैं, जो Choline को इस्तेमाल के काबिल बना रहे होते हैं, ये अफेक्टेड हो जाते हैं। इसमें फिर आपको Choline की मिकदार बढ़ानी पड़ती है प्रॉपर इफेक्ट के लिए, क्योंकि नॉर्मल मिकदार जो हमारा डाइटरी पैटर्न है, खाने में जो हमारी चीज़ें शामिल हैं, ये इस मसले को फिक्स नहीं कर सकती। पॉलीमॉर्फिज्म के अलावा भी कुछ और वजूहात हो सकती हैं fatty liver की, जिसमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का लॉन्ग टर्म इस्तेमाल, omega six fatty acids, vegetable oils, seed oils, cooking oils का इस्तेमाल, ये इन्फ्लेमेशन की वजह बनते हैं। हाई कार्बोहाइड्रेट और हाई फ्रुक्टोज इंटेक, चीनी और चीनी से बनी हुई चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल। इनके अलावा ये चार चीज़ें भी fatty liver की वजह बन सकती हैं: anorexia nervosa, gastric bypass, parenteral nutrition और एंटीबायोटिक्स का लॉन्ग टर्म इस्तेमाल। अब ये Choline की कमी कैसे कर सकते हैं? इसमें अगर एनोरेक्सिया नर्वोसा पे बात करें तो इस ईटिंग डिसऑर्डर के शिकार इंसान की बॉडी में सीवियर किस्म की माल न्यूट्रिशन होती है। ये लोग खाना ही नहीं खा पा रहे होते, जिसकी वजह से ना सिर्फ Choline की बॉडी में कमी हो जाती है बल्कि इसके साथ साथ vitamin D, folic acid, B twelve, B three, body में इन सब की भी कमी हो जाती है। माल न्यूट्रिशन की वजह से liver डैमेज होता है और बाद में fatty liver हो जाता है। फिर एक गैस्ट्रिक बाईपास, जिसमें मैदे और छोटी आंत को बाईपास करते हुए एक छोटा सा पाउच बना के आपस में मिला दिया जाता है, और जो खुराक के हजम होने का अमल है जो छोटी आंत में होता है, जिसमें खुराक में मौजूद ग़िज़ाई अज्जा और विटामिन बॉडी का हिस्सा बनते हैं, ये अमल रुक जाता है। इसमें ये सारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल हार्मोन्स अफेक्ट हो रहे होते हैं जो डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो gastric bypass operation nutritional deficiencies की वजह बनता है जो कि लॉन्ग टर्म में फिर कन्वर्ट हो सकता है fatty liver में। तीसरा है पेरेंटरल न्यूट्रिशन। इसमें क्या होता है कि इसमें आईवी से सिर्फ कुछ खास न्यूट्रिएंट्स बॉडी में डाले जा रहे होते हैं और इनमें ज़्यादातर सिंथेटिक होते हैं, सारे विटामिन मौजूद नहीं होते। डेक्सट्रोज की एक हाई अमाउंट होती है, इस पर भी डाटा मौजूद है। ये सिंथेटिक शुगर है, वो विटामिन मौजूद नहीं होते जिनकी liver को ज़रूरत है। तो लॉन्ग टर्म में पेरेंटल न्यूट्रिशन fatty liver की वजह बन सकती है। चौथी वजह एंटीबायोटिक्स। अब एंटीबायोटिक्स और choline में क्या रिश्ता है? बॉडी में जो गट माइक्रोबायोम, जो बॉडी के फ्रेंडली जरासीम है, ये भी choline का एक छोटा सा हिस्सा बनाते हैं और अगर इन जरासीमों को मार दिया जाए तो बॉडी में choline की कमी हो सकती है। ज़्यादातर लोग जो गलती करते हैं वो ओवर द काउंटर ड्रग्स लेते हैं, बार बार लेते हैं, सेल्फ मेडिकेशन करते हैं और एंटीबायोटिक्स बॉडी में जाने के बाद बुरे और अच्छे जरासीमों में फ़र्क नहीं कर पाती, दोनों को मार देती हैं। इस पर पिछली वीडियो में भी बात हुई है। अब एक और इम्पॉर्टेंट सवाल ये है कि खाने की किन चीज़ों में choline पाया जाता है? आप शायद हैरान होंगे क्योंकि इनमें से कुछ ऐसे हैं जिन्हें fatty liver की वजह समझा जाता है। अंडे की जर्दी, organ meats, liver, beef, beef liver, heart, kidneys, brain, फिर उसके बाद चिकन और फिर है सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियां, गोभी, ब्रोकली, स्प्राउट्स, नट्स में बादाम, अलसी, पीनट्स, मछली choline की बेहतरीन सोर्स है। देखें, अगर हेल्दी फैट्स आप अपनी diet में शामिल कर रहे हैं, इससे liver पे चर्बी नहीं आती। कुछ स्टडीज़ में ऐसा लिखा गया है, लेकिन अगर आप इन्हें पढ़ें तो इसमें जिन चूहों पे लैब में टेस्ट किया गया था, इन्हें हाई फैट diet के साथ साथ हाई कार्बोहाइड्रेट diet पे रखा गया था, लेकिन इसमें हाईलाइट सिर्फ हाई फैट diet को किया गया, जो कि मैं समझता हूँ कि सही नहीं है। तो अगर आपको fatty liver है तो मेरी रिकमेंडेशन है कि आप choline लेना शुरू करें और ऐसे खानों को अपनी diet का हिस्सा बनाएं जिनमें choline मौजूद है। अगर आप सप्लीमेंट लेना चाहते हैं तो चूंकि आपको ज़्यादा choline की ज़रूरत है तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि तीन ग्राम पर डे से शुरू करें और इवेंचुअली इस डोज को नीचे लाते जाएं। अपने प्राइमरी डॉक्टर को भी ऑन बोर्ड कर लें ताकि वो भी इस सिलसिले में आपकी मदद कर पाएँ। Choline लेने से फैट रिमूवल liver से ये स्पीड अप हो जाएगा और अगर आप कीटोजेनिक diet शामिल कर लें इस रजीम में तो ये मजीद इफेक्टिव हो जाएगा। एक्सरसाइज ज़रूर करें, शुरू में सिर्फ बीस मिनट की वॉक भी काफ़ी है। इस पर पिछली वीडियो में बात हुई है, आप ज़रूर देखें। अगर मेरी इन वीडियो से आपको फ़ायदा हो रहा है तो इसे दूसरों के साथ भी शेयर करें। अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।